Showik चक्रवर्ती की मुसीबतें बढ़ने वाली है। Rhea Showik की जी हाँ, एक और Drug Peddler के पास से Showik का नाम आया है। जी हाँ, जो Drug Peddler कल पकड़ा गया, जिसने Showik का नाम लिया, उसके बाद उसने वहाँ से एक दो नाम और आए, उसमें से एक जैद का नाम है जिसका स्टिंग ऑपरेशन किया गया, वो घर पर नहीं था, उसके पिता ने जो है दरवाज़ा खोला, ये देखिए ये है उसके डैड, टाइम्स now ने स्टिंग किया और उन्होंने बताया कि उनके बेटे का नाम गलत तरीके से लिया जा रहा है और दो लोगों के नाम बताए जो नाम है अब्बास और करण। उसके बाद जब आलिफ बिलात्रा के घर टीम गई तो वहाँ पर उनके साथ बदतमीजी की गई, भगा दिया गया। एनीवेज ये खबर नहीं है। आलिफ बिलात्रा के साथ Showik के chats सामने आए हैं, जहाँ पर आलिफ बिलात्रा के साथ वो टच में था, Drug Peddler उसके साथ वो टच में था। मैं आपको तस्वीर दिखाऊं, ये तस्वीर है, ये जैद विलात्रा की है। जैद और आलिफ दोनों भाई हैं, जैद और आलिफ दोनों भाई हैं। इन दोनों भाइयों पर इल्ज़ाम आया। कल एनसीबी ने इनके घर पर रेड की थी और रेड में जैद और आसिफ दोनों मिले नहीं और उनके पिता थे और उनके पिता ने बाद में बहुत ज़्यादा वो एग्रेसिव हो गए। आलिफ विलात्रा के फ़ोन से Showik का नाम मिला है, Samuel Miranda का नाम सामने आया है। ये लोग टच में थे, पैसे देने की और ड्रग लेने की बातचीत बाकायदा हुई है। अब इन स्टिंग ऑपरेशंस के ज़रिए एनसीबी जो जिस तरीके से एनसीबी काम कर रही है, स्टिंग ऑपरेशन तो मीडिया ने किया है, मगर एनसीबी ऑलरेडी रेड कर चुकी है बिलात्रास के घर पर। और अब ये नेक्सस जो है बड़ा होता जा रहा है, क्योंकि एक के बाद एक के बाद एक जो लोग पकड़े जा रहे हैं, ये कहा जा रहा था कि इस केस से रिलेटेड नहीं है, लेकिन इस केस से रिलेटेड कल एक पकड़ा गया, आज एक और लिंक सामने आया जिसने क्लियर कट Showik का नाम लिया है, Showik और Samuel Miranda का नाम लिया है। Showik और Samuel Miranda उसे टच में थे, पैसे देकर ड्रग खरीदने की बात आ रही है। अब इसमें बहुत सारी बातें हो जाती है। ड्रग में सिर्फ वो कंजम्पशन है, एडमिनिस्ट्रेशन है या फिर डीलिंग है। ड्रग के साथ में बहुत सारी बातें जुड़ती है, क्योंकि ड्रग के पैसे के को लेकर के वो कहाँ इस्तेमाल किया जा रहा है, टेररिज्म में, तस्करी में, किस और इलीगल एक्टिविटीज़ में। हमेशा एनसीबी की भूमिका ड्रग से रिलेटेड पैसे को के बारे में एक्सप्लोर करने के, उसके तार कहाँ कहाँ तक जुड़े हैं, अंडरवर्ल्ड, तस्करी और अवैध धंधों में। तो ये एक बहुत बड़ा केस बनता हुआ नजर आ रहा है और बड़ी मुसीबतों का सामना चक्रवर्ती को करना पड़ सकता है। बने रहिए मेरे साथ, लगातार खबरों का सिलसिला जारी है।